आसावा ब्रदर्स, Commerce Junior College, Concept-Based Education, जहां सपने सच होते हैं तो उसे हम Accounting Language में क्या किते बिटा Goodwill, और कोई भी Organizations का अपको Goodwill compute करना है तो उस Organizations से Related, Previous, Profit and Losses अपको Aware होना क्या है बिटा? जरूरी तो बिटा ये Goodwill कोन-कोन से situations में compute किया जाता है Partnership Firm में अमने last lecture discuss किया, बिटा Partnership Firm में कोई भी changes होता है में इस Partnership Firm में existing Partners के Profit Sharing Ratio change होते है या फिर Partnership Firm में कोई new person as a partner बुलके admit होता है या कोई Partner Retire होता है या फिर किसी की death होती है या फिर जब दो Partnership Business से smurge होते हैं तो इन अल situation, every Partnership Organization अपने Firm का ख्यान कालता है बिटा Goodwill और इस Goodwill compute करने के लिए आपको तीन Methods दिये है तो वो Method से बिटा Average Profit Method, Super Profit Method and Capitalization Method जिसमें से आज हम सबसे पहले देखने वाले बिटा Average Profit Method और यही Method हमारे syllabus में हमें useful है that's why हम इसी Method का क्या करने वाले बिटा, Use करने वाले तो बिटा हम समझ के लेते है बिटा Average Profit Method तो बिटा, before starting Average Profit, सखसे पहले बिटा Average इस Word का मतलब क्या होता है यह आपको समझ रहाना चाहिए बिटा Average, Average हम किसे गहते है बिटा, Average का मतलब होता है सरासरी Just, सरासरी जैसे बिटा, for example, वोई आपको पूश्ट आए कि आपको 10th में कितने percentage आए तो हम बताते हैं हमें 10th में कितने percentage आए बिटा, 75% तो बिटा, यह 75% क्या represent करता है तो बिटा, यह 75% represent करता है On and Averagely, मुझे हर subject में 75K आज़ पास क्या थे, बिटा, marks थे तो जो Average होता है, वो overall जो भी आपका result है उसको बिटा, summarize करता है एक number में तो मुझे बिटा, 10th में total 5 subject है तो 5 subject का मेरा Average कितना है बिटा, 75% तो इसका मतलब हो रहा है, On and Averagely, हर subject में मुझे कितने marks मिले है बिटा, around of 75% तो 75% मेरा क्या है बिटा, Average है तो Average का मतलब होता बिटा, सरा सरी और यह कैसे निकाला जाता है तो उसके लिए मैं आपको एक example देता हू जैसे for example बिटा, एक organization है ABC Limited बिटा, एक organization है बिटा, ABC Limited इस ABC Limited से related, previous, कुछ सालों के आपको profit दिये 16, 17, 18, 19, 20, यह past साल है उस past साल से related आपको उस organization का क्या दिया बिटा, profits and losses दिया suppose 2016 में आपको profit दिया बिटा, 70,000 2017 में आपको profit दिया, 80,000 then 2018 में आपको profit दिया, 1,20,000 2019 में बिटा, आपका profit है, 1,30,000 1,30,000, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, जार and 2020 में आपका profit है बिटा, आपका profit है, 1,00, रुपीज इतना है बिटा, 1,00, रुपीज तो बिटा, पहले साल आपको profit है, 70,000 दुसरे साल profit है, 80,000 दुसरे साल profit है, 1,20,000 next year, 4th year आपका profit है, बिटा that is, 1,30,000 and then 5th year में आपका profit है, 1,00 तो अब मैं आपको पूछता है, on and average ली, पिछले past साल में ABC Limited को कितना profit हुआ on and average ली, पिछले past सालों में ABC Limited को कितना profit हुआ तो आप इसका average कैसे निकाले के बिटा तो सबसे बेले आप क्या करोगे बिटा जो भी profit से, जो भी profit से उनका क्या करोगे बिटा, sum of करोगे इन सब की total करोगे, तो देखे बिटा 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh and 5 lakh तो पिछले past साल में आपको total profit कितना हुआ? 5 lakh divided by number of year divided by number of year, कितना है बिटा हुआ? 5 number of year, कितना है 5 कि पास साल के profit आपने add-on less के है 5 अजा 5 अजा तो on and average ली आपका average profit on the business of last 5 years कितना हा रहा बिटा? 1 lakh तो on and average ली पिछले past सालों से हर साल आप कितना profit आपका रहा हुआ? 1 lakh रुपीज तो यह आपका क्या है बिटा? Average बिटा average कैसे निकाला जाता है? समझ में आ गया जो भी आपको profits दिये है उनी profit का आप क्या करोगे विटा? Sum of करोगे और उस profit को number of year से आप क्या करोगे विटा? डिवाइब करोगे तो आपको उस organization का क्या मिलेगा विटा? Average profit का average का मतलब बता है सरासरी on and average ली previous 5 years से मैं कितना profit earn कर रहा हूँ? 1 lakh पर जब actually देखा तो किसी सार में मुझे 1 lakh से कम भी था और किसी सार में 1 lakh से जाधा भी था पर मुझे क्या चाहिए था बिटा? Average तो average कैसे निकालना है सब को समझ में आया? जो भी आपको information दिया है जो भी आपको profits losses दिये उनका sum of करो और उसको divided by number of year करो तो आपको क्याम देगा आपके business का average तो average कैसे निकाला जाता यह सब को समझने आ गया है तो पिटा under the average profit method average profit method में जब भी आपको goodwill compute करना है तो आपको सबसे पहले उस organization का क्या निकालना पड़ता विटा? average profit question में आपको last previous year के काफी सारे सालों के profits and losses दिये जाएंगे उन profit and losses के basis पे आप सबसे पहले उस organization का क्या निकालो विटा? average profit और on the basis of average profit जब आप average profit को number of year purchase number of years purchase यह concept काफी important है number of years purchase जो आपको हमेशा question में दिया जाता है यह number of years purchase क्या होता है हम later on discuss करेंगे यह theoretical concept है और यह concept का हम बाद में क्या करेंगे तस समझ के रहेंगे तो बड़ा under the average profit method आपको सबसे पहले आपके organizations का क्या निकालना है बड़ा? average profit and then उस average profit को आप number of years purchase से multiply करोगे तो under the average profit method आपको आपके organizations का क्या मिलेगा आपका goodwill तो बड़ा under the average profit method आपको आपके phone का goodwill निकालना है तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है आपके business का average profit and then average profit को multiple buy करना number of years purchase से तो जो आपका answer आएगा वो रहेगा बड़ा आपके form का goodwill under the average profit method और यह जो number of years purchase है यह theoretical concept है यह हमेशा आपको problem में दिया जाएगा और जिस problem में आपको number of year purchase नहीं दिया है तो वहाँ पे assume करना कि number of years purchase problem में कितना है बड़ा one कितना है बड़ा one तो write down बड़ा सबसे बिला हम average profit का क्या लिपते है बड़ा mini write down बड़ा average profit method अभी मैंने आपको average होता है average कैसे निकाला जाता है simple बड़ा average profit method, write down बड़ा under this method under this method the goodwill is calculated goodwill is calculated on the basis of on the basis of on the basis of average profit average profit average profit of the of the past few years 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 are taken into consideration are taken into consideration and and after that after that after that after that goodwill is calculated goodwill is calculated goodwill is calculated goodwill is calculated बंड एकॉण से के रिधा किति क्या हो सकते ते CAD ने सिर्बनें आड द ne क्या हो आग में खर्चा हो कि अगरी क्या है यंड पर गर खारी अगरी खोसतोफ Most of, here, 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 we should understand, we should understand, we should understand, one thing that, one thing that, one thing that, number of years purchase, number of years purchase, number of years purchase is taken, is taken on, is taken on the assumption basis, the assumption basis, the assumption basis, full stop, full stop. Under this method, under this method, goodwill is calculated, goodwill is calculated with the help of, with the help of following formula, with the help of following formula. और इस method में goodwill का formula है, इस method में goodwill का formula है average profit method में. next line में लिखो गया, goodwill is delivered to, goodwill is delivered to, average profit, average profit into, average profit into, number of years purchase, number of years purchase, number of years purchase, number of years purchase, average profit method में goodwill का formula है बिडा, average profit into, number of years purchase, बिडा, average profit method में सबसे बिल आपको average profit निकाल दे आना चाहिए, और average profit का पूझ पूझ आपको नचे पूझ से मुल्टिक्ला पाय का आपको थे तो आपको अख्ये firm का goodwill मिलेगा, under the average profit method, under the average profit method. यहे रे बिडा सबको समझ में आ गया है, आगे next heading दो बिडा, next heading दो, next heading, right down next setting ते लुपिड़ा following are the steps following are the steps following are the steps which is follow which is follow which is follow under under average profit method under average profit method average profit method goodwill को कैसे compute करना है तो उसके लिए कुछ step दिये है वो step हम क्या करते है लिए लिए लिख लिए है सबने इसे मैं rough कर रहा हूँ average profit method में goodwill कैसे compute किया जाता है वो अब हमें क्या करना है सीखना है सबसे पहले हम लिखते है सबसे लिएक बिड़ा यहां पर heading देदो वो step form उसे तीन step है जिसके धूँ average profit method में से क्यान गाल सकते है वो गुड़ू निकाल सकते है तो सबसे बिले यहाँ पे लिख देना आप कौन से method से goodwill compute कर रहे हो सबसे बिले आपको लिखना है आप कौन से method से goodwill compute कर रहे हो यहाँ पे लिख दो बिड़ा calculation of goodwill calculation of goodwill under under average profit method calculation of goodwill under average profit method सबसे बिले बिले सन्सेप बिले बिले आपको लिए कर दे कर दे कर दो दोगरी'RE हो बिले सक्राइब बिले से उसे होगा दाफिश कर दाफिश का दया है फिलकी कि भी आफिश कर दिश है पूरक्मीश कोव 이 एक कि डिया हां लोल स्वीश है like cin one में आपको है प्रॉफिट करना है तोटल प्रॉफिट कैसे फ़ांड किया जाता है अपको सब्सक्राइक है उसमें से लॉस इसको क्या करो बिदा सब्राक्ट करो तब आपको मिलेगा पता, total profit, step second, step second, calculation of average profit, calculation of average profit, the average profit is the formula right, average profit is equal to the total profit on the number of years, number of years, average profit card, क्या फ्या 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 फ्या, total profit upon number of years and step third, step third, calculation of goodwill, calculation of goodwill, calculation of goodwill step third, calculation of goodwill, goodwill फ्या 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 लिखा का goodwill is equal to average profit into number of years purchase, number of number of years purchase, number of years purchase, तो ये तीन step पे बिटा, जिसके थ्रू आप average profit method में क्या compute कर सक्कूं बिटा, goodwill, तो पहला step पे आपको क्या निकालना है, total profit, total profit का, क्या formula है, profit minus loss, क्या formula है, profit minus loss, क्या formula है, profit minus loss, दूसरा step पे बिटा, calculation of average profit, average profit का, क्या formula है, जिटा, total profit upon number of year, जिटा, time of calculation of total profit, जितने profit हम add or less करते हैं, वो divide करते हैं, हम total profits को, तो हमें मिलता है average profit, and last one step पे बिडा, calculation of goodwill, और बिडा goodwill का formula है, goodwill is upon to average profit into number of years purchase, average profit into number of years purchase, बिडा number of years purchase, ये हमेशा आपको problem में दिया जाता है, और ये नहीं दिया है, तो assume करना है one, ये assume करना है बिडा आपको one, ये हमेशा आपको question में दिया जाता है, तो in step, 3 step through, आपके business का goodwill compute कर सकते हो, by average profit method, तो average profit method में goodwill किस तर से compute किया जाता है, सबसे बिडा आपको निकालना है बिडा, total profit, number second आपको निकालना है बिडा, average profit, number third आपको निकालना है बिडा, goodwill, तो goodwill का formula बिडा, average profit into number of years purchase, average profit का formula बिडा, total profit upon number of years, and total profit का formula बिडा, profit minus loss, कि ये, कोई broker बिडा, अभी हम इस पे एक sums देखते हैं, बिडा practical sums देखते हैं, जिससे आपको और priority आजाएंगी, किस तरह से हमें sums को solve करना, तो अभी हम इसी पे एक questions देखते हैं, ये जो question है, इसके लिए मैं आपको एक video form में sheets दूँगा, वो sheets को को के, फोन पे या laptop पे या फिर आपको उसकी printout की कालना है, और उसी sheets में से, हम average profit method से, गुर्विन के sums क्या करेंगे बिटा, solve करेंगे, तो की के बिटा, तो हम देखते हैं, sheets में से, sheets, आपको ऐसी sheets में provide को होंगा, आपको video form में, तो sheets में से हम देख रहे है, question number second, हम कुन सा question देख रहे हैं, question number second, question number second, पहले में questions को read करता हो, question में क्या दिया है, क्या नहीं, आप समझ के लिटे, and then हम average profit method से, गुर्विन क्या करेंगे, compute करें, जब भी आप sum solve करोगे, तो question में दो चीज़े आपको समझ में आना चाहिए, एक question में number of years purchase कितने है, और दूसरा number of years कितना लेना है, यह आपको समझ में आना ज़रूरी, तो ध्यान से बिटा क्या दिया है, रमेश and सुरेश are equal partner of the firm, बिटा, दो परसन है, रमेश and सुरेश, जिनका एक partnership firm है, और उस firm में जो भी profit या losses होता है, वो क्या करते है, बिटा, आपस में share करते है, equal, the profit and losses of their firm for the last 5 years are even below, तो बिटा, उस organization से related, previous आपको 5 सालों के, previous, 5 सालों के को क्या दिये बिटा, profit and losses, तो मैंने देखा, मैं आपको पहले ही रता है, जब भी आपको और भी organization का goodwill निकाले हो, तो उस organization से related, previous profit and losses आपको question में दिये जाए, तो बिटा, पहले साल, आपको profit ये बिटा, 5, 6, 20,000, 6, 7, 24,000, 7, 8, 32,000, 8, 9, loss ये, 11,000, and 9, 10, आपको profit ये बिटा, 40,000, आगे बिटा, find out the value of goodwill at 2.5 years purchase, number of years purchase, problem में कितना है बिटा, 2.5 years, बिटा, इसे underline कर तो, 2.5 years, 2.5 years of average profit of last 5 years, बिटा, problem में number of years purchase, बिटा, 2.5 years, और average profit आपको compute करना है last 5 years के basis पे, last 5 years के basis पे, अब बिटा, questions को किस तरह से solve करना है, वो हम समझ के लिए, बिटा, question आपके सामने, बिटा, रमेश और सूरई, जो भी profit sharing ratio भी है, बिटा, वो हमारी information है, हमें questions में से क्या चाहिए, बिटा, profit and losses, यहाँ पे हम दिखते हैं के बिटा, सबसे पेले, calculation of, calculation of goodwill, under, under, average profit method, calculation of goodwill, under average profit method, हमें average profit के, average profit method के अंडर में इट फो हम का क्या चाहिए, बिटा, Look, तो पेला sting हमारा क्या हुआ बिटा, total profit, हमें क्या लिटा, total profits, हमें क्या लिटा, total profits, और बिटा, total profits का formula लिए कगे हैं, ये megakко, क्या formula total profit का profit, profits, minus, loss, जो भी profits है, आऄ सबका sum up करो, जो भी losses है, उसमें से क्या चाहिए हम बिटा, सब कराक करों, पहले साल आपको profit जिआ इडा, वीच स понять । टैसरे साल आपको profit जिआ इडा, श jsिवीच जिसरे साल आपको profit जिआ इडा, 32,000 4 year में आपको Loss while Loss अबगे कहा बाद में इतने 4th year में आपको Loss है, 5th year में आपको Profit जिआ इस जिआ इडा, 40,000 minus loss जिआ इडा, minus प्रफिए आपका लॉस एडा 11,000 जो भी प्रॉफिट दिये उन सब को मने समॉप किया उसमें से जो भी लॉस एडिया क्या विडा सब्क्राइट किया तो करो गडा कैलिएशन करो डूटल प्रॉफिट कितना आएगा तो इडा 20 और 20, 40, 40 और 30, 70 और 110, 70 और 10 एक्सोड़ आएग्सोड़ एक्सोड़ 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 और भू एक्सोड़ एक्सोड़ विडार वमगा 16,000 minus 11,000 का loss, minus 11,000 का loss, तो अब का total profit आएगा विटा, 1,05,000, तो इन सब profits का में इने addition किया, उसमें losses को subtract किया, तो मेरा total profit आए विटा, 1,05,000, अब step second, step second, में क्यान का लोगा विटा, average profit, क्यान का लोगा विटा, average profit, average profit, क्या formula विटा, average profit का, total profit, total profit, upon, upon, number of, years, total profit, upon, number of years, तो मेरा total profit, कितना आएगा, 1,05,000, 1,05,000, upon, number of year, जितने profit मैंने add or less किया, 8, 2, 3, 4, 5, तो divided by 5, को मुझे on and average profit per year, profit per year, average profit मेरा, 1,05,000, divided by 5, 5, 1,000, 5, 2, 2, 10, 5, 1,000, that is 21,000, average profit मेरा, कितना इका विटा, 21,000, कि मेरा आएगा, average profit, that is 21,000. अएगा, कितने अएगा, step third, step third, goodwill, goodwill, this is equal to, Average Profit, Average Profit into Number of Years Purchase, Number of Years Purchase, Number of Years Purchase. Average Profit is 21,000 x Number of Years Purchase, find out the value of goodwill at 2.5 Years Purchase, 2.5, so 2.5 Years Purchase is Number of Years Purchase. The Number of Years Purchase always आपको problem में दिया जाता है, नहीं दिया तो उसके अदूरी करता है, बिटा, just 1, but यहां पे दिया है, 21,000 x 2.5, 21,000 x 2.5, like यह आएगा, 52,500, यह आए पिटा मेरे, firm का goodwill under Average Profit Method, therefore, यहां में लिख दूना पिटा, therefore, goodwill, goodwill, goodwill of the firm, of the firm, is rupees 52,500, 52,500, तो मेरे firm का goodwill, कितना रहेगा, बिटा, 52,500, तो इस तरह से आपको goodwill का question solve करना है, by Average Profit Method, तो सबकोर समझ में आगे आगे, Average Profit Method में, बिटा कैसे निकाला है, सबसे बिल हमने क्यान का था, Total Profit, उसके बाद Average Profit, and then उसके बाद goodwill, और बिटा, ये तिनों formula को याद हो जाएंगे, आप एक दो बार उसकी practice करोगे, तो Total Profit का formula, बिटा, Profit Minus Loss, Average Profit का बिटा, Total Profit Upon Number of Year, Number of Year का मतलब बता, जितने Profit और Loss सबने add or less किये, and then बिटा, goodwill का formula, Average Profit Into Number of Years Purchase, जो हमेशा आपको problem में दिया जाता है, नहीं दिया, तो assume करना है, one, तो इस तरह से बिटा, आपने question number, question number second, क्या क्या बिटा, solve दिया, सबको समझ में आ गया है, anyone, उसे को कोई doubts, चोलो बिटा, जल्दी copy करो, जल्दी copy करो बिटा, इसे, सबको बिटा, यह मेथर समझ में आ गया, अब मैं questions आपको homework के लिए दिखा, बिटा, simple, यही step, follow करके आपको, क्या करना बिटा, उसका answer मिकालना है, नहीं आता है, तो मैं next lectures, मैं वो सम्कुर सबको, क्या करना, बिटा, solve करके, दिखाँ, तो बिटा, हमो के लिए, हमो के लिए, question number first, question number first, simple sa question, तो मैं question को बिटा, explain करता हूँ, सब द्यामदो बिटा, the profit of a firm for the last five years are as follows, बिटा, एक firm है, जिससे related आपको previous past साल की profit and losses धी है, बिटा, आगे बिटा, you are required to calculate the value of goodwill at two years purchase, तो बिटा, two years purchase, क्या बिटा, number of years, तो बिटा, इसे underline करना, इस problem में number of years purchase कितने बिटा, two years purchase, two years purchase, तो बिटा, question simple है, कोई loss, इस कुछ भी नहीं गिया है, simple sa question है, number of years purchase ही बिटा, two years, प्रेच प्रॉफित लेना है, last five years के basis, तो question number first, आपके लिए आपका क्या रहेगा, अपको समझ में आ गया है, बिटा, जो student lectures देख रहे है, वो at least बिटा, पहले seven days के lectures, continuously watch करो, तो आपको समझ में आएगा, एक lecture में किसी को भी कुछ understand नहीं होगा, that's why आप regular basis पे पहले जो भी कुछ आपको demo lectures दिये गए है, वो पूरे demo lectures आप प्रॉपरी, watch करो, on that basis आपको समझ में आएगा, कि आपको पढ़ाना समझ रहा है, या फिर नहीं समझ रहा है, if in case इसे को कोई doubt difficulties है, तो आप मुझे contact कर सकते हैं, personally मेरे number पे आप contact करो, आपके जो भी doubt difficulties है, वो मैं आपको solve out करके दो दूँगा, मेरा नाम है, मेरा नाम है, मेरा नम्बर है 9545456814, regarding any lectures, previous, जितने भी आपके lectures हुए है, demo में, उन lectures और इस lectures में भी कोई doubt difficulties है, तो आप मुझे contact कर सकते हैं, okay, thank you.